नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है BHU पाठशाला के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। I am Rajat and this is first part of polity series. और ये जो पूरी पॉलिटी की सीरीज होगी ये C H S B H U के एंट्रेंस देने वाले सभी छात्रों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी और साथ ही साथ ये ये जितने भी इंपॉर्टेंट एंट्रेंस एग्जाम्स हैं सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। और अगर आप हमारे BHU पाठशाला के प्रीमियम कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या तो फिर आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके हमारे प्रीमियम कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे BHU पाठशाला के ऐप को भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सो चलिए हम आज की वीडियो की का शुभारंभ करते हैं। सो आप सभी को मैं सबसे पहले बता दूं कि इस वीडियो में कुल दस प्रश्न होंगे और दसों प्रश्न के आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मेरे आंसर देने से पहले आप स्वयं आंसर दें और अपने स्कोर को हमें चैट बॉक्स में बताएं। और आपको आपको, आपको वीडियो के अंत में एक क्वेश्चन मैं आपको छोड़ आपको देते हुए जाऊंगा और उसका उसका जो आंसर होगा वो मैं आपको अगले पार्ट में बताऊंगा। तो चलिए आज के पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। और हमारा पहला प्रश्न है कि who is known as the father of political science, यानी कि जो पॉलिटिकल साइंस है उसके जनक के नाम जनक कौन जनक के नाम से कौन से व्यक्ति जो हैं वो जाने जाते हैं। आपको ऑप्शंस दिए गए हैं हेरोडोटस, प्लाटो, एरिस्टोटल या फिर सोक्रेट्स। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा एरिस्टोटल। एरिस्टोटल को ही हम लोग the father of political science कहते हैं, यानी कि पॉलिटिकल साइंस का जनक। सो, आप आपको मैं ये भी बता दूं कि जो एरिस्टोटल हैं इन्हीं को फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहते हैं। आप लोग याद रखिएगा, अक्सर ये पूछ दिया जाता है एग्जाम्स में। सो, अगर हम दूसरे प्रश्न की बात करें तो दूसरा प्रश्न है कि the word democracy derive from the word demokratia which is of, यानी कि जो वर्ड डेमोक्रेसी दिया है ये जो है ये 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 जो एक वर्ड है डेमोक्रेटिया इससे लिया गया। तो आपको ये बताना कि जो ये जो डेमोक्रेटिया वर्ड है ये किस भाषा का वर्ड है। आपको ऑप्शन दिए गए Latin language, Greek language, French language या फिर इंग्लिश लैंग्वेज। तो इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता दूं, इसका राइट आंसर होगा ग्रीक लैंग्वेज। ये जो डेमोक्रेटिया वर्ड है ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है। और आपको मैं बता दूं डेमोक्रेटिया का अर्थ है कि डेमोस, डेमोस मतलब होता है पीपल और क्राइटिया मतलब होता है rule of the people. So आप लोग इसको याद रखिएगा। और let's move to the next question. And the next question is that regulating act was passed in, यानी जो रेगुलेटिंग एक्ट था वो कब पास हुआ था। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं seventeen seventy three, seventeen eighty five, seventeen ninety three या फिर सेवनटीन सेवेंटी वन। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा सेवनटीन सेवेंटी थ्री। और ये जो रेगुलेटिंग एक्ट था वो सेवनटीन सेवेंटी थ्री में पास हुआ था। और अगर चौथे प्रश्न की तरफ चलते हैं और चौथा प्रश्न कह रहा है कि in which year the power of East India Company shifted to the crown of Britain in regard with the administration of India, यानी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी जिसके पास सबसे पहले जो भारत पे यही ट्रेड करने आई थी और इसी ने पहले एडमिनिस्ट्रेशन भी किया था, लेकिन इसकी जो पावर थी वो बाद में शिफ्ट हो गई थी, जो क्राउन ऑफ ब्रिटेन थी उसके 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 पास इसकी सारी पावर चली गई थी। तो आपको ये बताना है कि, कि ये ये जो ये जो पावर शिफ्ट हुआ था वो किस ईयर में हुआ था।
सो आपको ऑप्शन दिए गए हैं eighteen fifty seven, eighteen fifty six, eighteen fifty eight या फिर एटीन सेवेंटी सिक्स। सो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा eighteen fifty eight. Eighteen fifty eight में जो ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर थी, जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इंडिया को, मतलब कि जो इंडिया को गवर्न करने की पावर थी, वो ईस्ट इंडिया कंपनी से क्राउन ऑफ ब्रिटेन ने अपने हाथ में ले ली। सो इसको आप लोग जरूर से याद रखिएगा। और पांचवें प्रश्न की बढ़ते की ओर बढ़ते हैं। और पांचवा प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये अक्सर प्रीवियस ईयर्स में भी पूछा गया है, आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा। और ये प्रश्न है कि in which year Morley Minto Reform Act was passed, यानी जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट था वो कौन से वर्ष में पास हुआ था। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं nineteen zero five, nineteen zero nine, nineteen nineteen या फिर नाइनटीन फोर्टी फाइव। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका नाइनटीन ज़ीरो नाइन। जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट था इसको हम लोग नाइनटीन ज़ीरो नाइन इसका नाइनटीन ज़ीरो नाइन में ये पास हुआ था और इसको हम लोग the Indian Council Act the Indian Council Act nineteen zero nine के नाम से भी जानते हैं। सो आप लोग इसको जरूर से याद रखिएगा। और अगला प्रश्न भी इसी से संबंधित है। और अगला प्रश्न है कि what was the aim of the Indian Council Act nineteen zero nine, यानी जो the the Indian Council Act nineteen zero nine था उसका जो एम क्या था, यानी वो उसका मकसद क्या था। तो आप लोग आप लोग को जैसा कि मैंने बताया कि the Indian Council Act nineteen zero nine को मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट भी कहते थे। तो इसका जो एम था, इसका जो ऑब्जेक्टिव था वो क्या था। आपको ऑप्शन दिए गए separate electorate for Muslims, abolish the post of governor general, extend provincial assemblies या फिर give more power to local government. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका आंसर आपका option number A, separate electorate for Muslims. यानी कि जो ये ये जो एक्ट था इसमें आपको मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट देने की बात कही गई थी। चलिए अब हम लोग अपना सातवां सातवां प्रश्न देखते हैं। और सातवां प्रश्न है कि विच सातवां प्रश्न एक मिनट सातवां प्रश्न है कि which which of the following is also known as Montagu Chelmsford reforms, यानी कि निम्न में से कौन सा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है। कौन सा एक्ट जो था वो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है। तो आपको ऑप्शन दिए government of India act nineteen forty seven, government of India act nineteen nineteen, government of India act nineteen thirty five या फिर क्रिप्स मिशन। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा आपका government of India act nineteen nineteen. जो government of India act nineteen nineteen था उसी को हम लोग मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स या फिर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार नाम से भी जानते हैं। सो आठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं और आठवां प्रश्न भी है हमारा, after the independence till the twenty six January nineteen fifty India was govern by, यानी कि जो हमारी आज़ादी जब हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास तक के, जब तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरह से तैयार नहीं हो गया था और जब तक वो एक्ट में नहीं आया था, उससे पहले का जो उसके मध्य का जो पीरियड था उस समय हमारा जो इंडिया था वो कैसे गवर्न किया जा रहा था, किस किस माध्यम से, किस रूल्स पे गवर्न किया जा रहा था। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं British constitution, government of India act nineteen thirty five, recommendation of freedom fighters या फिर law enacted by Indian politicians. तो ये इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा government of India act nineteen thirty five.
मतलब जब तक हमारा संविधान जो है वो एक्ट में नहीं आ गया था जब तक, तब तक हम लोग का जो देश था भारत था वो government of India nineteen thirty five के अकॉर्डिंग रन किया। सो आप लोग इसको ज़रूर से याद रखिएगा। और हमारा अगला प्रश्न है, ये हमारा जो प्रश्न है ये मैच करेक्टली, इसमें आपको बताना है कि which one of the following is not correctly matched, यानी कि जो निम्न में से जो चार ऑप्शन आपको दिए गए उसमें आपको बताना है कौन सा सही सही तरीके से मैच नहीं है, यानी कि जो सामने वाला दिया गया उससे उससे वो संबंधित नहीं है, आपको ये बताना है। आपको ऑप्शन ए दिए गए हैं Morley Minto reforms, communal representation, यानी आपको रिलेट करके बताना है कि क्या ये सही है या फिर नहीं। सो, अगर हम दूसरे ऑप्शन की बात करें, दूसरे ऑप्शन है कि government of India nineteen thirty five जो है वो self government on provincial level से संबंधित है, और जो तीसरा है cabinet mission formation of constituent assembly, और चौथा जो है वो Simon commission partition of India. तो आपको बताना है कि इसमें से जो सही जवाब है वो कौन सा होगा। तो इसका मैं आपको बता दूं कि इसका जो सही जवाब है वो होगा आपका option number D, Simon commission. जो साइमन कमीशन था वो पार्टीशन ऑफ इंडिया से संबंधित नहीं था। जो साइमन कमीशन था उसको हम लोग वाइट वाइटमैन कमीशन नाम से भी जानते हैं। वाइटमैन कमीशन इसको ये इसलिए कहा गया था क्योंकि इसमें एक भी भारतीय नहीं थे, और ये जो कमीशन था वो government of India nineteen nineteen को रिव्यू करने के लिए बताया गया था, और इसके जो लीडर थे उनका नाम था जॉर्ज साइमन। सो अगर हम दसवें प्रश्न की तरफ चलते हैं, और ये हमारा अंतिम प्रश्न होगा जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था। और हमारा दसवां प्रश्न है कि who was the first to propose the idea of constituent assembly, यानी जो संविधान सभा थी उसका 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 जो प्रस्ताव था, उसका जो आइडिया था वो सबसे पहले किसने रखा था। तो आपको ऑप्शन दिए गए एम एन रॉय, मोतीलाल नेहरू, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर डॉक्टर बी आर अम्बेडकर। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा M N Roy. M N Roy जो थे वो इंडियन फिलोसोफर थे, और इन्होंने सबसे पहले जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी हमारी जो संविधान सभा थी उसकी उसका आइडिया प्रपोज किया था। और मैं आपको बता दूं कि जो ये जो आइडिया था ये इन्होंने उन्नीस नाइनटीन थर्टी फोर में नाइनटीन थर्टी फोर में प्रपोज किया था, और इसके अगले वर्ष यानी नाइनटीन थर्टी फाइव में और ये जो था I N C ने इस आइडिया को ऑफिशियली अपना लिया था और इनके प्रपोजल को अपनी तरफ से मतलब अपने अप, मतलब I N C ने इसको पूरी तरह से अपना लिया था कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसका गठन होना चाहिए। सो, आज हमारे पास यही दस प्रश्न थे, लेकिन अगर आपको मैं बता दूं कि हमारा लास्ट सेगमेंट जो है उसमें उसमें जो मैं आपको ये एक प्रश्न है ये आपको आपको चैट बॉक्स में बताना है। तो ये आप क्वेश्चन ऑफ the day क्या है आज का, who was known as frontier Gandhi. और ये मैं आपको बता दूं कि ये कई बार एग्जाम्स में भी पूछा गया है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये multiple times previous previous year में पूछा गया है। तो आप लोग इसको जरूर से कीजिएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा और आप लोग इसको चैट बॉक्स में हमको आंसर दीजिएगा। तो मैं आपको ऑप्शन बता दूं, C Rajagopalachari, B N Roy, Gopal Krishna Gokhale या फिर खान अब्दुल गफ्फार खान। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। और उस जाने से पहले मैं आप सभी को एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे B H U Pathshala B H U Pathshala के प्रीमियम कोर्सेज को अवेल करना चाहते हैं ताकि आप अपनी बेहतर तैयारी कर सकें और अपने अपने प्रिपरेशन को एक बूस्ट दे सकें, तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप B H U Pathshala app को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो को पूर्णतः देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।